सूर्य देव के पुत्र हैं शनी, मकर और कुम्भराशी के हैं स्वामी, हर शनिवार करनी चाहिए इनकी विशेश पूजा जोतेश में कुल नौगरह बताए गए हैं, इन नौगरहों में शनी देव को या अधीश माना गया है शनी सूरेदेव के पुत्र हैं और मकरकुम्भराशी के स्वामी है अर शनिवार शनी के लिए तेल का दान करने की परंपरा है उज्जैन के जोतिशा चारे पौन मनीश शर्मा के अनुसार जाने ये शनी देव से जुड़ी कुछ खास बातें जिनका ध्यान रखना चाहिए शनी देव को कर्म प्रदान देवता माना जाता है यानि ये ग्रह हमें हमारे कर्मों का फल प्रदान करता है शनिदेव सूरेदेव के पुत्र है और इनकी माता का नाम चाया है यमराज इनके भाई और यमुना इनकी वेन है शनिदेव उन लोगों के लिए शुब रहते हैं जो परिश्रम करते हैं अनुशासन में रहते हैं, दर्म का पालन करते हैं और सभी का समान करते हैं शनीदेव को प्रसंद करने के लिए हर शनिवार सरसों का तेल दान करना चाहिए इस समय शनी धन्नू राशी में है इस कारण व्रिश्चिक, धन्व और मकर राशी पर शनी की साड़े साती है प्रिश और कईया राशी पर धया है परशनिवार शनी के साथ ही पीपल की भी विशेश पूजा करनी चाहिए पीपल को जल चढ़ाएं और परिक्रमा करें शनिदेव को तेल चढ़ाते समय ध्यान रखें की कि तेल इधर उधर गिरना नहीं चाहिए शनिवार को काले तिल का दान करें चमड़े के जूते चपल दान करना भी शुब माना गया है हर्शनिवार को शमी के पेड़ की भी पूजा करें इसके अलावा शनी के सामने तेल का दीपक जलाएं हर्शनिवार हनुमान के सामने सरसों के तेल का दीपक जलाकर हनुमान 40 आका बाठ करना चाहिए